असलाम अलेकम, वेलकम तू माई चैनल हेच एच एच क्राफ्ट एंड डिजाइन, आज मैं आपको एक खुबसूरत नेक डिजाइन बनाना बताऊंगी, उसके लिए मैंने बुकरम लिया है, बुकरम की लेंथ ली है 15 इंचीज, और चुड़ाई ली है 5 इंचीज, यहाँ 3 इंच या पौने 4 इंच के करीब मैं निशान लगाऊंगी, क्योंकि मुझे गला 7.5 इंचीज चुड़ा चाहिए, और गले की गहराई 7.5 इंचीज, यहाँ भी निशान लगाया है, अब इन दोनों निशानों को मिलाना है, आप गले की चुड़ाई अपने मर्जे से कम या ज्यादा भी कर सकते हैं, और यहाँ इनके मिडल में 2 या 3 पॉइंट के करीब निशान लगाना है, तो यह मैंने निशान लगा लिया है, अब इसको कट करना है, इसके मिडल वाले हिसे को भी कट करना, जो जेस्ट 2 और 3 पॉइंट के करीब है, अब गले की चुड़ाई रखनी है पॉने इंच के करीब, तो हर पॉने इंच के करीब थोड़े थोड़े फासले पे मिनशान लगाऊंगी, अब इन निशान को मिलाना है, अब इन निशान को मिलाना है, और आप इसको बिल्कुल लाइन के ऊपर कट कर देना है, तो ये गलाएंगी तो ये गलाएंगी तो ये गलाएंगी, कट के इस तरह बन जाएगा, ये गले की शेप होगी, ये मैंने इसको कपड़े के ऊपर आईरन से जोड लिया है, और तकरीबन हाफ इंच के करीब कपड़ा छोड़के उसको फोल्ड किया है, और उसके बिलकुल किनारे पे ये सिल्गाई लगानी है ताके वो बुक्रम को और कपड़े को अटैच कर रखे, अब इसको कमीज की फ्रंट साइड पे उसकी सीधी साइड पे गले को अटैच करना है, देखें के गला बिलकुल मिडल में होना चाहिए, और ऐसे बुक्रम की उपर नहीं, बुक्रम के बिलकुल साथ कपड़े की उपर आपने सलाई लगानी है, यह मैंने सलाई लगा ली है, और अब इसका मिडल वाला पार्ट कट करना है, देखें के साथ जो सलाई लगी हुई है, वो कटना हो जाएनी तो ऐसे गला सारा निकल जाएगा, और यहां से कट करते हुए आपको ज्यादा हत्यात करनी होगी, क्योंकि यहां इनफ कपड़ा नहीं है, अब इसको सीधा कर लेना है तो ये सीधा कर लिया है अब इसको तरपाई करनी है आप चाहें तो स्लाइब इलगा सकते हैं लेकिन तरपाई से ज्यादा नीट हो जाता है ये मैंने तरपाई भी कर लिया है अब भी इसको किमीज की बैक के साथ अटैच करेंगे अब मुझे ये दो कलर का कपड़ा चाहिए ये यलो मैंने लिया है त्री इंचीज चोड़ा और ये पिंक लिया है टू इंचीज और इन दोनों को फोल्ड कर लेना है इन दोनों को फोल्ड कर लिया है और इसकी फ्रिल बनानी है इसको मैंने इसलाइल गाली दोनों कपड़ों और अब इसका एक साइट का दहागा खेंचना है और दहागा खेंचने की मदद से इसमें चुनर्स डालना पड़ेंगी और बहुत इहतियास से आपको चुनर्स डालना पड़ेंगी क्योंकि अगर दहागा एक बार तूट किया तो वो चुनर्स खराब हो जाएंगी और आपक जो ज्यादा चोड़ा कपड़ा है उसको नीचे रखना है और जो चोटी फ्रिल है उसको उपर रखना है और इन दोनों को सलाई के साथ जोड़ देना है यह देखें जो ऐसे रेडी हो जाएगा इनको ऐसे जोड़ना है जो चोड़ा कपड़ा है वो नीचे होना चाहिए और जो भरीक है उसको उपर रखना होगा अब यहाँ यह वी का स्टार्ट होता है बॉटम वाला हिसा वहाँ से आपने स्टार्ट करना है एक साइट से और स्लाई गले के उपर लगानी है फ्रिल के उपर नहीं और जो स्लाई आपने लगानी है गले के उपर वो देखें कि बिल्कुल एंड पे आनी चाहिए किनारे पे इस तरह ज्यादा नीट लगेगा ऐसे ही आपने फ्रिल पूरी नक के रौंड गुमानी है जो बैक नक है उसको कुट नहीं करना उसको जस्ट फोल्ड करना है वनन हाफ यहां पौने इंचिस के करीब उसके बिल्कुल किनारे पे इस लाई लगानी है यह हो गया तो अब मैंने यह कपड़ा लिया थे इसको डबल फोल्ड किया है और इसको जहां जए कुट लगाया हुआ था वहां लगाना है अगर आपने एक साइड खुली छोड़नी है वहां बटन लगाने है डोरी वगरा लगानी है तो आप एक साइड पे ही यह कपड़ा लगाएं लेकिन मुझे यह बंद करना है तो मैं दोनों साइडों पे जोड़ रही हूँ यह मेरा गला हो गया है त्यार और यहां मैंने बटन भी लगा लिये हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें यहां मैं आपको चुंत ओ सब्सक्राइब बंद करना इंरा खावर रह सब्सक्राइब करेंगे प्लीज लाइक लगाएं